Hello dear all students, I am Dolly Rana from Navjyoti Global School Mona से। सो, आज हम आपकी सेवन्थ की बुक सेवन्थ की इंग्लिश की सेकंड बुक का फोर्थ चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं the cop and the anthem मतलब चोर और सॉरी द पुलिस और एक गाना। ठीक है? तो अब देखो इन दोनों चीज़ों में कैसे कॉम्बिनेशन है तो वो कॉम्बिनेशन जानने के लिए हमें पहले स्टोरी पढ़नी पड़ेगी। So let's start. Soapy moved restlessly on his seat in Madison Square. वो क्या था अपनी सीट पे मतलब आराम से बैठा हुआ था। कौन? सोपी नाम का एक लड़का। There are certain sign to show that winter is coming. वहाँ पे कुछ ऐसे साइन हो रहे थे जिससे पता चल रहा था कि अब ठंड के दिन आने वाले हैं। Birds begin to fly south. Birds जो थे वो दक्षिण की तरफ को उड़ने लगे थे। People want new warm coats. तो जो लोग थे वो नए गर्म कोट्स खरीद रहे थे। The Soapy moves restlessly on his seat in the park. जो सोपी था वो अपने मतलब जो उसकी सीट थी पार्क में वहाँ पे था। When you see these signs you know that winter is near. तो जब आप ये सारे साइन देख रहे हैं तो आप समझ सकते हैं कि ठंड के दिन नज़दीक हैं। A dead leaf fell at Soapy's feet. एक मतलब टूटी हुई पत्ता मतलब एक टूटा हुआ पत्ता, मुरझाया हुआ पत्ता सोपी के पैर पे गिरता है। That was a special sign for him that winter was coming. उसके लिए ये एक बहुत ही खास सा इशारा था कि ठंड के दिन अब आने वाले हैं। It was time for all who lived in Madison Square to prepare. जो भी मतलब मेडिसिन स्क्वायर में रहते थे ये टाइम था कि उन लोगों की मतलब तैयारी के लिए ठंड के दिनों के लिए। Soapy's mind now realise that fact. जो सोपी का दिमाग था वो अब ये समझ चुका था that the time had come कि समय आने वाला है। He had to find some way to take care of himself during the cold weather. तो सोपी समझ गया था कि उसे अपने लिए जगह ढूंढनी होगी जहाँ पे वो मतलब अपने को ठंडे मौसम से बचा सकता है। And therefore he moved rest restlessly on his seat. फिर वो वहाँ से अपनी सीट से उठता है और वहाँ से चलता है। Soapy hopes hopes for the winter were not very high. Soapy ये उम्मीद में चलता है कि उसके लिए विंटर इतने टफ नहीं होंगे। He was not thinking of sailing away on a ship. वो ये नहीं सोचा था कि उसे शिप से मतलब सेल करना चाहिए। He was not thinking of southern skies और of the Bay of Naples. Three months in the prison on Blackwell's Island was what he wanted. वो सिर्फ वो नहीं चाहता था वहाँ से जाना, वो बे ऑफ नेपाल भी नहीं जाना चाहता था, वो सिर्फ चाहता था एक ब्लैकवेल आइसलैंड जेल में जाना चाहता था। Three months of food every day and a bed every night. Three months safe from the cold north wind and safe from cops. तो वो सोचता है कि अगर वो जेल में चला जाता है तो उसको हर तीन महीने में हर हर दिन खाना मिलेगा, एक हर एक बिस्तर हर रात को मिलेगा। These month save from और इन तीन महीनों में वो ठंड से बचा रहेगा। This is what Soapy wanted most in the world यही जो चीज़ है सोपी को सबसे ज़्यादा इस दुनिया में चाहिए था। For years Blackwell Island had been his winter home बहुत सालों तक उसका ये जेल ब्लैकवेल आइसलैंड क्या है, उस ये जेल उसका घर बना है विंटर के दिनों में। Richer New Yorkers made their plan to go to Florida or to the shore of the Mediterranean Sea each winter. Soapy made his small plan for going to the Iceland. तो हर लोग इधर उधर जाने का प्लान बनाते हैं, पर सोपी प्लान बना रहा था आइसलैंड जाने का। And now the time bad come और now the time had come अब टाइम आ गया है। They three big newspaper some under his coat and some over his leg. तीन बड़े बड़े न्यूज़पेपर उसके कोट के अंदर थे और उसके पैरों के वहाँ पे थे। Had not kept him warm during the night in the park जो उसको रात को गर्म फील करवाते थे, जो मतलब ज़्यादा गर्म फील उसको ठंड के दिनों में रात को नहीं फील कराते थे। तो Soapy was thinking of the Iceland. तो जो सोपी होता है वो आइसलैंड के बारे में सोचता है। There were places in the city where he could go and ask for food and a bed. तो वो सोचता है, वो ये प्लान बनाता है कि जहाँ उसे खाना मिल सकता है और वहाँ पे बेड मिल सकता है। These would be given to him, ये उसको दिए जाएँगे। He could move from one building to another, वो एक बिल्डिंग से दूसरी बिल्डिंग जाता रहा। And he would be taken care of through the winter. और वो मतलब ये सोच रहा कि उसको विंटर में कुछ ना कुछ सारा मिल जाएगा। But he liked Blackwell Island better, पर वो आइसलैंड ब्लैक जो ब्लैकवेल आइसलैंड था, जो एक जेल है, उसे वो ज़्यादा अच्छा लगता है। सोपी स्पिरिट वॉज प्राउड, सोपी खुद को प्राउड फील करता है। If he went to any of these place there were certain things to had to do. मतलब वो सोचता है कि अगर वो इन जगहों में जाता है तो उसके पास कुछ करने को होता है इन वन वे और अनदर, मतलब एक रास्ते से दूसरे रास्ते वो ये सोचता है। He would have to pay for what they give him. वो सोचता है कि उसे देना ही पड़ेगा जो उसे वो लोग देंगे। वो so they would not ask him for money but they would make him wash his whole body, they would make him answer question, they would want to know everything about his life. तो वो क्या करेंगे, वो जो देंगे उसके बदले उनको कुछ चाहिए नहीं होगा, वो बस मुझसे मतलब पूरा शरीर धुलाएँगे और मुझसे कुछ सवालों का जवाब पूछेंगे और मेरी पूरी ज़िंदगी के बारे में पूछेंगे। No prison was better than that, मतलब कोई भी जेल इससे ज़्यादा अच्छी नहीं हो सकती। The prison Had rules that he would have to follow. Jail में रूल्स होंगे जो उससे फॉलो करने होंगे। But in prison a gentleman's own life was still his own life. पर जो जेल के अंदर एक जेंटलमैन की लाइफ होती है, वह क्या होती है? उसी की लाइफ होती है। Soapy having decided to go to the Iceland, तो सोपी क्या डिसाइड करता है? जेल जाना सोचता है, आइसलैंड जाना सोचता है। At once begin to move towards his desire, और अपने डिज़ायर की तरफ को आगे बढ़ता है। There were there were many easy ways to doing this. वहाँ उसके सामने बहुत सारे रास्ते ऐसे थे जिससे वो ये कर सकता था। The most pleasant way was to go and have a good dinner at some fine restaurant. वो सोचता है कि उसे किसी अच्छे रेस्टोरेंट में जाना चाहिए खाना खाने के लिए। Then he would say that he had no money, ताकि फिर वो बाद में कहे कि उसके पास पैसे नहीं देने को। And the and then a cop would be called, और तब एक पुलिस बुलाई जाएगी। It would all be done very quietly, और ये सब बहुत ही आसानी से हो जाएगा। The cop would arrest him, और जो पुलिस वाला होगा उसे गिरफ्तार कर लेगा। He would be taken to a जज and जज वुड do the rest, और उसको फिर जज के पास ले जाया जाएगा और जज उसे क्या देगा? सज़ा देगा। Soapy left his seat and walked slowly out to the Madison Square to the place where the great street called Broadway and Fifth Avenue met. वो क्या करता है फिर अपने वहाँ से सीट से जाता है कहाँ पे? मेडिसन स्क्वायर में एक बहुत बड़ी जगह होती है जहाँ पे बहुत बड़ा रेस्टोरेंट है, वो वहाँ जाने का सोचता है। He went across this wide space and started north on Broadway. He stopped at the large and brightly lighted restaurant. वो एक बहुत ही बड़े से जहाँ पे बहुत ज़्यादा लाइटिंग वगैरह थी उस रेस्टोरेंट के सामने रुकता है। This was where the best food and the best people in the best cloth appeared every evening. तो ये ऐसी जगह थी जहाँ पे बहुत अच्छा खाना था, बहुत अच्छे लोग जाते थे और जो हमेशा अच्छे कपड़ों में वहाँ पे हर शाम को जाते थे। Soapy believed that above his legs he looked all right. वो खुद को देखता है और उसको लगता है कि वो ठीक है। His face was clean, उसका चेहरा साफ था। His coat was good enough, उसका कोट भी ठीक ही था। If he could get to a table, जैसे ही वो एक टेबल करेगा, he believe that success would be his. तो जैसे ही वो एक टेबल में बैठ जाएगा तो वो ये सोचता है कि उसको सक्सेस मिल जाएगी। The part of him that would be seen above the table would look all right. The waiter would bring him what he asked for. और वैसे ही उससे रेस्टोरेंट में वेटर पूछेगा कि उसे क्या चाहिए। He began thinking of what he would like to eat, और वो सोचने लग जाता है कि उसे क्या खाने के लिए चाहिए। In his mind he could see the whole dinner. वो अपने दिमाग में सारा खाना सोचता है।
The cost would not be too high, cost ज़्यादा हाई नहीं होगी। He did not want to restaurant people to feel any real anger, वो नहीं चाहता था कि लोग वहाँ पे ज़्यादा गुस्सा करें। But the dinner would leave him filled and happy for the journey of his winter home. तो ये खाना क्या करेगा, उसका पेट भी भरेगा और उसको उस रास्ते पे ले जाएगा उसके ठंड के दिनों के घर की तरफ को। But as Soapy put his foot inside the restaurant door, जैसे ही सोपी अपना पैर रेस्टोरेंट के दरवाजे में रखता है, he the head waiter saw his broken old shoes. तो वैसे ही जो वहाँ का हेड वेटर होता है वो क्या देखता है, उसके टूटे हुए पुराने जूते देखता है। And the torn clothes that covered his leg, और उसके फटे पुराने कपड़े देखता है जो कि उसके पैरों के चारों ओर पड़े थे। Strong and ready hands turn Soapy around and moved him quite quietly and quietly outside again. और वैसे ही वो उसको सोफी को पलटाता है और वहाँ से उसको जाने को कहता है। सोफी टर्न ऑफ ब्रॉडवे, और सोफी वहाँ से चला जाता है। It seem that this most easy way to the island was not to be his. तो पहला जिसका पहला प्लान था वो तो फ्लॉप हो गया, पहले प्लान के थ्रू तो वो जा नहीं पाया। He must think of some other way to getting there. वो फिर कोई दूसरा तरीका अपनाता है वहाँ मतलब जेल के अंदर जाने का। At a corner of Sixth Avenue was a shop with a white glass window. वो जैसे ही एक क्या कहते हैं दुकान के सामने जाता है जहाँ पे एक बड़ा सा शीशा होता है, ब्राइट विथ इलेक्ट्रिक लाइट, जो जिसमें पूरी इलेक्ट्रिक लाइट चमक रही होती हैं। Soapy picked up a big stone and throw it through the glass. तो वो क्या करता है, Soapy picked up a big stone and throw it through the glass. और वो क्या करता है, एक पत्थर उठाता है और उस कांच के ग्लास में मार देता है। People came running around the corner, लोग वहाँ कॉर्नर के पास आते हैं। A cop was the first among them, उनमें से एक पुलिस वाला भी आता है। Soapy stood there still, Soapy वहीं पे खड़ा होता है। And he smiled when he saw the cop, और वो हंसता है जब वो पुलिस देखता है। Where the man that did that asked the cop. तो पुलिस वाला पूछता है कि वो आदमी कहाँ है जिसने क्या, didn't you think that I might have done it, क्या तुम्हें नहीं लगता कि ये मैंने किया होगा। सैड सोपी, सोपी बोलता है he was friendly and happy, वो क्या होता है, खुश होता है, वो वैसे ही खुश होता है। What he wanted was coming toward him, और वो देखता है कि वो उससे क्या चाहता है जो उसकी तरफ आता है। But the cop mind would not consider Soapy, तो वैसे ही जो पुलिस होता है वो उसका दिमाग नहीं मानता कि ये सोपी ने किया होगा। Man who breaks window do not stop there to talk to cops, वो उसका पुलिस वाले का दिमाग सोचता है कि जिसने भी ये विंडो तोड़ा होता है वो यहाँ पे मतलब मुझसे बात करने के लिए नहीं रुका रहता।
They run away as fast as they can, वो यहाँ से जल्दी भाग जाते हैं जितनी जल्दी वो भाग सकते थे। The cop saw a man further along the street running. फिर आ, पुलिस वाला एक क्या कहते हैं आदमी को भागते हुए देखता है। ही रन आफ्टर हिम, और उसके पीछे वो पुलिस वाला भाग जाता है। And Soapy sick at heart walked slowly away, he had failed two times. तो फिर क्या करता है सोपी वहाँ से दोनों टाइम चले जाता है और वो देखता है कि क्या कहते हैं उसके दोनों प्लान फ्लॉप हो चुके हैं। Across the street was another restaurant. वो दूसरे रेस्टोरेंट में जाता है। It was not so fine as the one of Broadway. The people who went there were not so rich. वो जो रेस्टोरेंट देखता है वो उतना अच्छा नहीं होता, जो लोग वहाँ जा रहे होते हैं वो उतने अमीर नहीं होते हैं। Its food was not so good. यहाँ का खाना उतना अच्छा नहीं होगा। Into this Soapy took his old shoe and his torn clothes, his old clothes, and no one stopped him. He sat down at a table and was soon eating a big dinner. When he had finished, he said that he had no money. Get busy and call a cop, said Soapy, and didn't keep a gentleman waiting. तो क्या होता है, जैसे ही वो वहाँ जाता है वो खाना वाना खाता है, फिर वो देखता है कि क्या कहते हैं, वो बोलता है कि उसके पास पैसे नहीं है। Get busy and call a cop, बोलता है कि वो एक पुलिस को क्या कहते हैं बुलाएँ। तो said Soapy and didn't keep a gentleman waiting. और वहाँ पे no cop for you said the waiter. Waiter बोलता है तुम्हारे लिए कोई पुलिस नहीं है। He called another waiter, वो दूसरे वेटर को बुलाता है। The two waiter throw Soapy open his left ear on this hard street outside. तो वैसे ही वो दोनों वेटर क्या करते हैं, सोपी को बाहर फेंक देते हैं रेस्टोरेंट से। He stood up slowly, वो धीरे से उठता है। One part at a time and beat the dust from his clothes. वो खुद के कपड़े टट मतलब झाड़ता है। फिर उसके बाद prison seemed only a happy dream. उसको लगता है कि जेल सिर्फ एक खुशहाल सपना ही रह गया है। The Iceland seems very far away. जो आइसलैंड है वो बहुत ही दूर है। जो आइसलैंड है वो बहुत ही दूर है। A cop who was standing near laughed and walked away. एक वहाँ पे पुलिस वाला खड़ा था तो वो उसके साम-, वो उसके सामने से क्या कहते हैं वहाँ पे हंस रहा होता है, चल रहा होता है। Soapy started moving again. Soapy फिर से उसके सामने चलने लगता है। When he stop, जैसे वो चलता है, he was near several theatres. वो एक थिएटर्स के सामने जाता है। In this part of the city street was street are brighter and heart are more joyful than in others part. Women and men in rich warm coat moved happily in the winter air. A sudden fear caught Soapy. No cop was going to arrest him. कोई भी पुलिस वाला उसे पकड़ने नहीं जाने वाला। Then he came to another cop standing in front of a big theatre. फिर वो एक पुलिस वाले के सामने आता है जो कि उसके सामने खड़ा होता है। He thought of something easy to try. वो कुछ इजी करने का सोचता है मतलब कुछ हल्का फुल्का करने का सोचता है। He begin to shout as if he had too much to drink वो ऐसे चिल्लाता है उनके सामने जैसे उसने बहुत ज़्यादा शराब पी हो। His voice was as loud as he could make उसकी आवाज़ इतने ज़ोर की थी जितने ज़ोर से वो चिल्ला सकता था। He dance he cried out वो नाचता है, चिल्लाता है। And the cop turn his back to Soapy वैसे पुलिस वाला उसकी तरफ़ को पीठ कर देता है। And said to a man standing near him और उस, उसके नज़दीक जो एक आदमी खड़ा था उसको बोलता है it is the one of this colleges boys तो वो बोलता है कि ये उन्हीं में से एक, इन्हीं कॉलेज के कॉलेज में से एक बच्चा है, इसी कॉलेज का एक लड़का है। He won't hurt anything वो उसको कुछ नहीं कर सकता। We have order to let them shout हमें ऑर्डर है कि हम इन्हें चिल्लाने दें। सोपी वॉज़ क्वाइट सोपी चुप हो जाता है। Was no cop going to touch him कोई भी पुलिस वाला उसे छूता नहीं है। He began to think of the island as if it were as far away as a star वो सोचता है कि अब तो जेल उतना ही दूर है जितने दूर की चाँद सितारे। Okay then he pulled his thin coat around him the wind was very cold वो अपने ठोट मतलब अपने मुँह को अपने कोट के अंदर डालता है और वहाँ की जो ठंडी हवा चल रही होती है बहुत ज़्यादा क्योंकि ठंडे के दिन आ चुके थे। Then he saw a man in a shop buying a newspaper फिर वो एक आदमी को दुकान में देखता है जो कि एक न्यूज़पेपर खरीद रहा होता है। The man umbrella stood beside the door तो जो आदमी होता है वो छाता वहीं पे रख देता है। Soapy stepped inside the shop तो जो सोपी होता है वो दुकान के अंदर पैर रखता है took the umbrella and walk slowly away और वो क्या करता है, वहाँ से छाता पकड़ता है और वहाँ से धीरे धीरे चलता है। The man followed him quickly और जल्दी से आदमी उससे उसका पीछा करता है। My umbrella he said वो बोलता है, मेरा छाता। Oh is it said Soapy Soapy बोलता है ओ तो ये तुम्हारा है। Why don't you call a police और वो सोपी जो होता है वो उसको बोलता है कि तो तुम एक पुलिस वाले को क्यों नहीं बुलाते? आई टुक it मैं इससे दे दूँगा your umbrella why don't you call a police तुम ये पुलिस को क्यों नहीं बुला रहे? There one standing at at the corner वहाँ ये देखो एक पुलिस वाला खड़ा है। The man walk more slowly वहाँ से आदमी सीधे चले जाता है। Soapy did the same Soapy भी वहाँ से सेम चीज़ करता है but he had a feeling that he was going to fail again फिर उसके पास क्या होता है? वो वो फीलिंग फिर से आती है कि फिर से वो जेल नहीं जा सकता, क्योंकि जिस आदमी का उसने छाता उठाई होती है, वो भी किसी से वो चोर के लाया होता है। The cop looked at the two man और जो पुलिस होती है वो दोनों आदमियों को देखती है। It's mine cried Soapy Soapy बोलता है, ये मेरा sorry I said the umbrella man तो पुलिस मैन जब देखता है तो बोलता है that is you know how these things happen वो बोलता है कि तुम्हें पता है ये चीज़ कैसे हुई? If that is your umbrella I am very sorry अगर ये तुम्हारा छाता है तो मुझे माफ़ करो। I found it this morning in a restaurant मैंने ये एक रेस्टोरेंट में देखा। If you say it's your I hope your your will. तो वो बोलता है कि मुझे लगता है कि ये मतलब जो जिसकी छाता होती है वो आदमी बोलता है कि ये छाता अगर ये तुम्हारा है तो ठीक है, मुझे ये एक रेस्टोरेंट में मिला था तो ये तुम्हारा है तो तुम ही ले लो। तो it's mine cried Soapy. Soapy बोलता है मेरा है with anger in his voice, अपने गुस्से की आवाज़ में। This umbrella man hurried away, वहाँ से वो छाता वाला आदमी चले जाता है। The cop hailed a lady across the street, a lady street the across the street. Soapy walked east, Soapy क्या कहता है ईस्ट की तरफ को चले जाता है। ही थ्रो द अम्ब्रेला और उसको छाता को फेंक देता है as far as he could throw it, जितने दूर वो उसे फेंक सकता है। He talked to himself about cops and what he thought to them. वो सोचता है कि मैंने क्या सोचा था और क्या हुआ, क्या हुआ। Because he wished to be arrested, वो सोचता था कि काश वो अरेस्ट हो जाए। They seemed to believe he was like a king who could do not wrong, who do no wrong. At least Soapy came to one of the quiet street and the inside of the city. He turned here and began to walk south towards Madison Square. He was going home, although home was only a seat in the park. तो वैसे ही क्या हो जाता है, सोपी अपसेट हो जाता है और वहाँ से अपने घर की तरफ चले जाता है। और उसका घर क्या होता है, सिर्फ एक पार्क में एक सीट उसका घर होता है। फिर but at a very quiet corner Soapy stopped, एक शांत से कोने में सोफी रुक जाता है। Here was his old childhood home, जहाँ उसका पुराना बचपन का घर होता है। थ्रू वन विंडो, एक खिड़की, he could see a soft light shining, वो एक खिड़की देखता है जहाँ से एक लाइट शाइन करती है। He turned here began to walk south towards Madison, sorry, through one window that he had been his living room, जहाँ उसका लिविंग रूम हुआ करता था। Where he had spend many happy peaceful moment, जहाँ उसने अपनी ज़िंदगी के बहुत ही खूबसूरत लम्हे बिताए होते हैं। Sweet music came to Soapy's ear, बहुत ही मधुर सी संगीत की आवाज़ सोपी के कानों में आती है। Seem to hold him there, ऐसा लगता है कि जैसे कि उस गानों ने, उस म्यूज़िक ने सोपी को पकड़ लिया हो। The moon was above peaceful and bright, और वहीं पे चाँद भी था जो कि बहुत ही शांत और चमक रहा था। There were few people passing passing, वहाँ पे कुछ लोग थे जो वहाँ से गुजर रहे थे। He could hear birds having above him, वो वहाँ पे बर्ड्स की आवाज़ सुनता है। And the music that came from the room held Soapy there, तो जो उस खिड़की से आवाज़ आ रही होती है तो सोफी को वहाँ पे वो रोक लेती है। For he had known it well long ago. In those days his life contained such things as mothers and flower of and high hopes and friends and clean thoughts and clean clothes. जहाँ उसके मदर हुआ करती थी, सिस्टर्स हुआ करते थे, वहाँ पे फूल वगैरह हुआ करते थे, उसके दोस्त हुआ करते थे, साफ़ सुथरे उसकी सोच हुआ करती थी, साफ़ सुथरे कपड़े हुआ करते थे। There was a sudden and wonderful change in his soul वैसे ही उसकी आत्मा में एक बहुत बड़ा बदलाव आता है। He saw with a sick fear how he had fallen वो देखता है कि वो किस तरीके से नीचे गिर गया है। He saw his worthless days वो देखता है अपने पुराने बेकार दिनों को। His wrong desires अपने गलत नज़रिए को देखता है। His dead hopes the lost power of his mind वो देखता है कि किस तरीके से उसने अपने दिमाग की पावर को खो दिया। And also in a moment उसी क्षण his heart answer उसका दिल ये उसको जवाब देता है। This change in his soul जो उसके आत्मा में बदलाव आया था। He would fight to change his life वो लड़ेगा अपनी ज़िंदगी को बदलने के लिए। He would pull himself up वो खुद को ऊपर उठाएगा आउट ऑफ़ the mud मिट्टी से ऊपर उठाएगा। He would make a man of himself again वो खुद को एक आदमी फिर से बनाएगा। There was time he was young enough अभी भी टाइम है, वो अभी भी जवान है। He would find his old purpose in life वो अपने पुराने जो उसके पर्पस थे ज़िंदगी के, उनको ढूंढेगा और उनको फॉलो करेगा। The sweet music had change him वो मधुर गाने की आवाज़ उसको बदल देती है। Tomorrow he would find work अब मैं तो वो जल्दी से कल एक जॉब ढूंढेगा। A man had once offered him a job जैसे ही उसे कोई आदमी जॉब ऑफ़र करेगा he would find that man tomorrow वो उस आदमी को कल ढूंढेगा जो उसे जॉब देगा। He would be somebody in the world वो भी कुछ बनेगा इस दुनिया में। He would Soapy felt a hand on his arm he वो अपने क्या करता है? अपने हाथ को मतलब a man had once sorry he would be somebody in the world he would Soapy felt a hand on his arm वो अपने अपने कंधों में हाथ मलता है। He looked quickly around into the bored face of a cop वो वैसे ही एक पुलिस वाले को देखता है। What are you doing hanging around here तो वो बोलता है कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो लटक के? आज the cop police वाला पूछता है। नथिंग सेड सोपी सोपी बोलता है, कुछ नहीं। You think I believe that said the cop तो वो पुलिस वाला बोलता है कि तुम्हें क्या लगता है मैं तुम पर भरोसा करूँगा? Full of these new stand Soapy began to argue इस नए बदलाव के साथ सोपी पुलिस वाले के साथ लड़ाई करने लगता है and it is not wise to argue with the New York cop तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं था कि न्यूयॉर्क की पुलिस के साथ आप ऐसे आर्ग्यू करो। Come along said the cop cop जो पुलिस वाला है वो बोलता है, मेरे साथ चलो। There three months prison on Blackwell Island said the जज to Soapy next morning दूसरे दिन सोपी को जज के पास ले जाया गया और सोपी को तीन महीने की सज़ा सुनाई गई कि वो कहाँ रहेगा? ब्लैकवेल आइसलैंड में रहेगा।
तो देखो, पहले तो सोपी इतनी प्लानिंग कर रहा था जेल जाने की तो वो फ्लॉप हो गया, उसकी एक भी प्लानिंग सक्सेस नहीं हुई। लेकिन जैसे ही उसके अंदर से आवाज़ आई कि उसने अच्छा इंसान बनना है, वो कल को जॉब ढूंढेगा तो उसने पुलिस वाले के साथ आर्ग्यू करनी शुरू कर दी और उसको जेल डाल दिया गया। तो यहाँ पे हमारी स्टोरी कवर होती है। I hope आपको समझ में आया हो। Thank you so much.